समस्त राम भक्तों को सरोजेंद्र सनातनी का जै सियाराम अभी तक श्री राम चरित्मानस के बालकांड की कथा में हमने सुना कि किस प्रकार से प्रभु नेवदार ले लिया है और गाधी पुत्र विश्वमित्र जी राक्षसों से त्रसित होकर के अयोध्या जाते हैं और प्रभु से मिलने की लालसा और उनके दर्शनों का उच्छा अपने मन में लेकर बहुत ही प्रसंद होते हैं अब आगे की कथा सुनते हैं बहुबिदी करत मनोरत जात लाग नहीं बार करिमजन सरव जल गए भूब तर बार पहुत प्रकार से मनोरत करते हुए जाने में देर नहीं लगी सर्यू जी के जल में सनान करके वे राजा के दर्वाजे पर पहुँचें मुनि आगमन सुना जब राजा मिलन गया उलय बेप्रसमाजा करी दंडवत मुनिह सनमानी निज आसन पैठारेन आनी राजा ने जब मुनि का आना सुना तब वे ब्रामनों के समाज को साथ लेकर मिलने गये और दंडवत करके मुनि का समान करते हुए उन्हें लाकर अपने आसन पर बैठाया चरन पकार कीन अति पूजा मोसम आज धन्य नहीं दूजा बिबिद भात भोजन करवावा मुनिबर हदे हरस अति पावा चरनों को धोकर बहुत पूजा की और कहा मेरे समान धन्य आज दूसरा कोई नहीं है फिर अनेक प्रकार के भोजन करवाए जिससे श्रेष्ट मुनि ने अपने हदे में बहुती हर्ष प्राप्त किया पुनी चरननी मेले सुतचारी राम देखी मुनि देह बिसारी भैमगन देखत मुकसोभा जनुचकोर पूरन ससिलोभा फिर राजा ने चारों पुत्रों को मुनि के चरनों पर डाल दिया उनसे प्रणाम कराया श्री राम चंद्र जी को देखकर मुनि अपनी देह की सुधी भूल गए में श्री राम जी के मुख की शोभा देखते ही ऐसे मगन हो गए मानो चकोर पूंड चंद्रमा को देखकर लुभा गया हो तब मन हरशी बचन कहराओ मुनि अस क्रपा न कीने हुकाओ केही कारण आगमन तुम्हारा कहू सुकरत न लावाँ बारा तब राजा ने मन में हरशित होकर ये बचन कहे हे मुनि इस प्रकार क्रपा तो आपने कभी नहीं की आज किस कारण से आपका शुब आगमन हुआ कहिए मैं उसे पूरा करने में देर नहीं लगाओंगा असुर समूह सतावहिमोही मैं जाचन आयउन रपतोही अनुझ समेत देहु रगुनाता निसिचर बद मैं होब सना था मुनि ने कहा हे राजन राक्षसों के समू मुझे बहुत सताते हैं इसी लिए मैं तुमसे कुछ मांगने आया हूँ छोटे भाई सहित श्री रगुनात जी को मुझे दे दो राक्षसों के मारे जाने पर मैं सनात सुरक्षित हो जाऊंगा प्रभुकर पंकच कपी के सीसा सुमिर्सो दसा मगन गौरी सा देहु भूप मन हर्षित तजहु मोह अज्यान धर्म सुजस प्रभु तुमको इनकह अतिकल्यान हे राजन प्रसन्न मन से इनको दो मोह और अज्यान छोड़ दो हे स्वामी इससे तुमको धर्म और सुयश की प्राप्ति होगी और इनका परम कल्यान होगा सुनी राजा अति अप्रियवानी हदे कंप मुख दुति कुम लानी चोथे पन पायं सुतचारी बेप्र बचन नहीं कहव बिचारी इस अतियंत अप्रियवानी को सुनकर राजा करदे कांप उठा और उनके मुख की कांति फी की पड़ गई उन्होंने कहा हे ब्राम्हन मैंने चोथे पन में चार पुत्र पाये हैं आपने विचार कर बात नहीं कही मागहु भूमि धेनु धनकोसा सर्बस देऊं आज सहरोसा देह प्रांतें प्रिये कछुनाही सो मुनि देऊं निमिश एकमाही हे मुनि आप प्रत्वी गव धन और खजाना मांग लीजे मैं आज बड़े हर्श के साथ अपना सर्वस्व दे दूँगा देह और प्रांत से अधिक प्यारा कुछ भी नहीं होता मैं उसे भी एक पल में दे दूँगा सबसुत प्रियमोही प्रान की नाई राम देत नहीं बनई गुसाई कह निश्चर अति घोर कठोरा कह सुन्दर सुत परम किसोरा सभी पुत्र मुझे प्राणों के समान प्यारे हैं उनमें भी हे प्रभु राम को तो किसी प्रकार भी देते नहीं बनता कहा अत्यंत डरावने और क्रूर राच्छस और कहा परम किशोर अवस्था के बिलकुल सुकुमार मेरे सुन्दर पुत्र सुने नप गिरा प्रेम रसानी हदय हरस माना मुनि ग्यानी तब बसेष्ट बहुबेद समझावा नप संदे नास कहपावा प्रेम रस में सनी हुई राजा की वानी सुनकर ग्यानी मुनि विश्वा मित्र जी ने हदय में बड़ा हर्ष माना तब वशेष्ट जी ने राजा को बहुत प्रकार से समझाया जिससे राजा का संदे नाश को प्राप्त हुआ अथी आदर दो उतने बुलाए हदय लाई बहुबात इसी खाए मेरे प्राण नात सुत दो तुम मुनि पिता आन नहीं को राजा ने बड़े ही आदर से दोनों पुतरों को बुलाया और हर्दय से लगाकर बहुत प्रकार से उन्हें शेक्षा दी फिर कहा हे नात ये दोनों पुत्र मेरे प्राण हैं हे मुनी अब आप ही इनके पिता हैं दूसरा कोई नहीं प्रभु करपंकच कपी के सीसा सुमिरसोदसा मगन गौरीसा सौपे भूप रिशी सुत बहुबिद देई असीस जननी भवन गए प्रभु चले नाई पदसीस राजा ने बहुत प्रकार से आशिरवाद देकर पुत्रों को रिशी के हवाले कर दिया फिर प्रभु माता के महल में गए और उनके चर्णों में सिर नवा कर चले पुरुष सिंग दो बीर हरश चले मुनिभै हरन क्रपा सिंधु मति धीर अखिल बिश्व कारन करन पुर्षों में सिंग रूप दोनों भाई श्री राम लक्ष्मन मुनिका भै हरने के लिए प्रसन्न होकर चले वे क्रपा के समुद्र धीर बुद्धी और संपोन विश्व के कारण के भी कारण है अरुन नयन उर्बाह विसाला नील जलजितन स्याम तमाला कटिपट पीत कसे बरभाता रुचिर चाप सायक दुहाता भगवान के लाल नेत्र है चोडी छाती और विशाल भुजाएं है नील कमल और तमाल के व्रक्ष की तरह श्याम्स शरीर है कमर में पीतांबर पहने और सुन्दर तरकस कसे हुए है दोनों हातों में क्रमशा सुन्दर धनुष और बाण है श्याम गौर सुन्दर दो भाई विश्वा मित्र महानिदिपाई प्रभु महानिदेव मैं जाना मोहिन निति पिता तजेव भगवाना श्याम और गौर्वन के दोनों भाई परम सुन्दर है विश्वा मित्र जी को महानिदि प्राप्त हो गई वे सोचने लगे मैं जान गया कि प्रभु ब्राम्हन देव ब्राम्हनों के भक्त है मेरे लिए भगवान ने अपने पिता को भी छोड़ दिया चले जात मुनि दीन देखाई सुनी ताड़ का क्रोध कर दाई एक ही बान प्राण हर लीना दीन जान तही निजपद दीना मार्ग में चले जाते हुए मुनि ने ताड़ का को दिख लाया शब्द सुनते ही वह क्रोध करके दोड़ी श्री राम जी ने एक ही बाण से उसके प्राण हर लिये और दीन जानकर उसको निजपद अपना दिव्य सरूप दिया तब रिशी निज ना था ही जिय चीन ही विद्या निदिकाउ विद्या दीन ही जाते लाग न छुदा पिपासा अतुलित बलतन उतेज प्रकासा तब रिशी विश्वामित्र ने प्रभु को मन में विद्या का भंडार समस्ते हुए भी लीला को पूर्ण करने के लिए ऐसी विद्या दी जिससे भूग प्यास ना लगे और शरीर में अतुलित बल और तेज का प्रकाश हो प्रभु कर पंकच का पिके सी सा सुमिर सो दसा मगन गोरी सा आयुद सर्ब समर पिके प्रभु निज आश्रम आनि कंद मूल फल भोजन दीन भगति हित जानि सब अश्त्र शस्त्र समर पन करके मुनि प्रभु श्री राम जी को अपने आश्रम में ले आये और उन्हें परम हितु जानकर भगति पूर्व कंद मूल और फल का भोजन कराया सबेरे श्री रगुनाद जी ने मुनि से कहा आप जाकर निडर होकर यग्य कीजिए यह सुनकर सब मुनि हवन करने लगे आप श्री राम जी यग्य की रखवाली पर रहे सुनी मारीच निसाचर क्रोही ले सहाई धावा मुनिद्रोही बिन उफर बान राम तही मारा सत जोजन गा सागर पारा यह समाचार सुनकर मुनियों का शत्र क्रोधी राक्छस मारीच अपने सहाई को लेकर दोडा श्री राम जी ने बिना फल वाला बान उसको मारा जिससे वह सो योजन के विस्तार वाले समुद्र के पार जागिरा पावक सर सुबाह पुनि मारा अनुज निसाचर कटकु संघारा मार यसुर दिज निर्भैकारी अस्तुति करही देव मुनि जारी फिर सुबाह को अगनिबान मारा इधर छोटे भाई लक्षमण जी ने राक्षसों की सेना का संहार कर डाला इस प्रकार श्री राम जी ने राक्षसों को मार कर प्रामणों को निर्भै कर दिया तब सारे देवता और मुनि स्तुत करने लगे तहा पुनि कचुक दिवसर गुराया रहे कीन बिप्रन पर दाया भगत हे तु बहु कथा पुराना कहे बेप्रजद्य प्रभु जाना श्री रगुनाजी ने वहां कुछ दिन और रहकर ब्रामणों पर दया की भक्ति के कारण ब्रामणों ने उन्हें पुरानों की पहुत सी कथाएं कहीं यद्य भी प्रभु सब जानते थे तब मुनी साधर कहा बुझाई चरित एक प्रभु देखे जाई धनुस जग्य सुन रगुकुल ना था हरस चले मुनी बर कैसा था तदंतर मुनी ने आदर पूर्वक समझा कर का हे प्रभु चलकर एक चरितर देखिए रगुकुल के स्वामी श्री राम चंद्रजी धनुशियक की बात सुनकर मुनी श्रेष्ट विश्वा मित्रजी के साथ प्रसन्न होकर चले आश्रम एक दीख मगमाही खग म्रग जीव जन्तु तहनाही पूछा मुनी सिला प्रभु देखी सकल कथा मुनी कहा भिसेसी मार्ग में एक आश्रम दिखाई पड़ा वहाँ पशु पक्ची कोई भी जीव जन्तु नहीं था पथर की एक शिला को देखकर प्रभु ने पूछा तब मुनी ने विस्तार पूर्वक सब कथा कही प्रभु कर पंकच कपी के सी सा सुमिर सो दसा मगन गोरी सा गोतम नार शाप वस उपल देह धर धीर चरन कमल रज चाहती क्रपा करहू रगुवीर गोतम मुनी की स्त्री अहल्या शाप वस पथर की दें धारण के बड़े धीर से आपके चरन कमलों की धूली चाहती है हे रगुवीर इस पर क्रपा कीजिए पर सत्पद पावन सोक नसावन प्रगट भई तप पुंज सही देखत रगुनायक जन सुखदायक सनमुक होई कर जोरी रही अति प्रेम अधीरा पुलक सरीरा मुख नहीं आवई बचन कही अति सैबडभागी चरन निलागी जुगल नयन जल धार बही श्री राम जी के पवित्र और शोक को नाश करने वाले चरनों का स्पर्ष पाते ही सचमुच वह तपो मूर्ति अहल्या प्रगट हो गई भगतों को सुख देने वाले श्री रगुनाद जी को देखकर वहाँ जोड़कर सामने खड़ी रह गई अत्यंत प्रेम के कारण वा अधीर हो गई उसका शरीर पुलकित हो उठा मुक से वचन कहने में नहीं आते थे वह अत्यंत बढ़भागिनी अहल्या प्रभु के चर्णों से लिपट गई और उसके दोनों नेत्रों से जल प्रेम और आनंद के आस्वों की धारा बहने लगी धीर जुमन कीना प्रभु कहुंचीना रघुपति क्रपा भगति पाई अति निर्मल बानी अस्तुति ठानी ज्यान गम में जैर घुराई मैं नार अपावन प्रभुजग पावन रावन रिपुजन सुखदाई राजीव बिलोचन भवभय मोचन पाही पाही सर नहीं आई फिर उसने मन में धीरजधर कर प्रभु को पहचाना और श्री रघुनाज जी की क्रपा से भगति प्राप्त की तब अत्यंत निर्मलवाणी से उसने इस प्रकार स्तुति प्रारम की ये ग्यान से जानने योग श्री रघुनाज जी आपकी जय हो मैं सहज ही अपवित्र स्त और हे प्रभो आप जगत को पवित्र करने वाले भक्तों को सुख देने वाले और रावन के शत्रु हैं हे कमलनेन हे संसार जन्म म्रत्यु के भैसे छुडाने वाले मैं आपकी शरण में आई हूँ मेरी रक्षा कीजिए रक्षा कीजिए मुनि श्राप जो दीना अतिभल कीना परम अनुग्र मैं माना देखें भरी लोचन हरिभव मोचन इहाई लाभ संकर जाना बिन्ती प्रभुमोरी मैं मतिभोरी नाथ नमांगों बर आना पद कमल परागा रस अनुरागा मम्मन मदुप करे पाना मुनि ने जो शाप मुझे दिया सो बहुत ही अच्छा किया मैं उसे अत्यंत अनुग्रह मानती हूँ कि जिसके कारण मैंने संसार से छुडाने वाले श्रीहरी आपको नेत्र भर कर देखा इसी आपके दर्शन को शंकर जी सबसे बड़ा लाप समझते हैं हे प्रभो मैं बुद्ध की बड़ी भोली हूँ मेरी एक विंती है हे नात मैं और कोई वर नहीं मांगती केवल यही चाहती हूँ कि मेरा मन रूपी बहुरा आपके चरण कमल की रज के प्रेम रूपी रस का सदा पान करता रहे जेही पद सुर सरिता परम पुनीता प्रगट भई सिव सीस धरी सोई पद पंकज जेही पूजत अजमम सिर धरेव क्रपाल हरी एही भात सिधारी गौतम नारी बार बार हरी चरण परी जो अतिमन भावा सोब रुपावा गय पतिलोक अनंद भरी जिन चरणों से परम पवित्र देव नदी गंगाजी प्रकट हुई जिने शिव जी ने सिर पर धारण किया और जिन चरण कमलों को ब्रह्मा जी पूछते हैं क्रपाल हरी आपने उनी को मेरे सिर पर रखा इस प्रकार स्थुत करती हुई बार बार भगवान के चरणों में गिरकर जो मन को बहुत ही अच्छा लगा उस वर को पाकर गौतम की स्ट्री अहिल्या आनंद में भरी हुई पतिलोक को चली गई प्रभुकर पंकच कपिके सी सा सुमेर सोदसा मगन गौरी सा अस प्रभु दीन बंदु हरी कारण रहित दयाल तुलसिदास सथ तेही भजू छाड कपट जनजाल प्रभु श्री राम चंद्रजी ऐसे दीन बंदु और बिनाही कारण दया करने वाले हैं तुलसिदासी कहते हैं हे शठमन तो कपट जनजाल छोड़कर उनी का भजन कर प्रभुकर पंकच कपिके सी सा सुमेर सोदसा मगन गौरी सा चले राम लच्मन मुनि संगा गए जहां जग पावनि गंगा गाधी सून सब कथा सुनाई जही प्रकार सुरसरी मही आई श्री राम जी और लक्षमर जी मुनि के साथ चले वे वहां गए जहां जगत को पवित्र करने वाली गंगा जी थी महराज गाधी के पुत्र विश्वा मित्र जी ने वह सब कथा कह सुनाई जिस प्रकार देव नदी गंगा जी प्रत्वी पर आई थी तब प्रभु रिशन समेत नहाए बेविद दान मही देवन ही पाए फरसी चले मुनि ब्रंद सहाया बेगी विदेह नगर नियराया तब प्रभु ने रिशियों सहीत गंगा जी में स्नान के अब्रामणों ने भाती भाती के दान पाए फिर मुनि ब्रंद के साथ वे प्रसन होकर चले और श्री क्रिही जनकपुर के निकट पहुँच गए पुर रम्मिता राम जब देखी हर्शे अनुज समेत विशेशी बापी कूप सरितसर नाना सलिल सुधासम मनि सोपाना श्री राम जी ने जब जनकपुर की शोभा देखी तब वे छोटे भाई लक्षमन सहीत अत्यंत हर्शेत हुए वहाँ अनेकों बावलियां, कुए, नदी और तालाब हैं जिन में अमरत के समान जल है और मणियों की सीणियां बनी हुई हैं गुझत मंजुमत रस भ्रंगा, कूझत कलबह बरन भिहंगा, बरन बरन बिक से बन जाता, त्रिविद समीर सदा सुखदाता, मकरंद रस से मतवाले होकर भवरे सुन्दर गुझार कर रहे हैं, रंग बिरंगे पहुँच से पक्षी मधुर शब्द कर रहे हैं, रंग रंग बह रहा है, प्रभुकर पंकज कपी के सीसा सुमिर सोदसा, मगन गौरी सा, सुमन बाटिका बाग बन, बिपुल बिहंग निवास, फूलत फलत सुपलवत, सोहत पुर चहुपास, पुश्प बाटिका फुलवारी बाग और वन, जिन में बहुत से पक्षियों का निवास है फूलते फलते और सुन्दर पत्तों से लदे हुए नगर के चारों और सुशोबित हैं, बने नबरनत नगर निकाई, जहां जाई मन तहाई लोभाई, चारू बजारू, विचित्र अमारी, मनि मैं बेदिजन उस्वकर सवारी, नगर की सुन्दरता का वर्णन करते नहीं ब मानो ब्रह्मा ने उन्हें अपने हातों से बनाया है, धनिक बनिक बर धनद समाना, बैठे सकल, बस्तुले नाना, चोहट सुन्दर गली सुहाई, संतत रही सुगंद सिचाई, कुबईर के समान, श्रेष्ट धनी व्यापारी, सब प्रकार की अनेक वस्तुएं लेकर दुका सबके रे, चित्रित जनुरतिनाथ चिते रे, पुर्नर नारि सुभग सुच संता, धरमसील ग्यानी गुनवन्ता, सबके घर मंगल में हैं, और उन पर चित्र कड़े हुए हैं, जिन्हें मानो काम देवरूपी चित्रकार ने अंकित किया है, नगर के सभी स्त्री पुरुष सुन्दर पवित्र साध सुभाववले धरमात्मा ग्यानी और गुनवान हैं, अति अनूप जनक निवासू, बित कही विबुध बिलो की बिलासू, होत चकित चित कोट बिलो की, सकल भुवन सोभाजन रोकी, जहां जनक जी का अत्यंत अनुपम सुन्दर निवास स्थान मह वहां के विलास अश्वर को देकर देवताबी ठकित संबित हो जाते हैं, मनुश्यों की तो बात ही क्या है, कोट राजमहल के पर कोटे को देकर चित चकित हो जाता है, ऐसा मालुम होता है, मानो उसने समस्त लोकों की शोभा को रोक रखा है प्रभुकर पंकज कपी के सीसा सुमिर सुदसा मगन गौरी सा धवल धाम मनी पुरटपट सुघटित नाना भाती सिय निवास सुन्दर सदन सोभा किमिक ही जाती उजवल महलों में अनेक प्रकार के सुन्दर रीती से बने हुए मन जटित सोने की जरी के परदे लगे हैं सीता जी के रहने के सुन्दर महल की शोभा का वणन किया ही कैसे जा सकता है सुभग द्वार सब कुलिस कपाटा भूप भीर नट मागद भाटा बनी बिसाल बाज गजसाला है गए रथ संकुल सब काला राजमहल के सब दरवाजे फाटक सुन्दर हैं जिन में बज्र के मजबूत अत्वा हीरों के चमकते हुए किवार लगे हैं वहां मातहत राजाओं नटों मागदों और भाटों की भीर लगी रहती है गोडों और हातियों के लिए पहुद बड़ी बड़ी घुडशाले और गजशालाएं फील खाने बनी हुई है जो सब समय घोड़े हाती और रथों से भरी रहती है सूर सचिव से नप बहुतेरे नप गर सरिस सदन सब केरे पुर बाहर सर सरित समीपा उतरे जहता बिपुल महीपा बहुत से शूरवीर मंत्री और सेनापती हैं उन सब के घर भी राज महल सरीके ही हैं नगर के बाहर तालाब और नदी के निकट जहां तहां बहुत से राजा लोग उतरे हुए डेरा डाले हुए हैं देखी अनूप एक अवराई सब सुपास सब भाती सुहाई कौसिक कहू मोर मनुमाना यहां रहे रगवीर सुजाना वही आमों का एक अनूपम भाग देखकर जहां सब प्रकार के सुभीते थे और जो सब तरह से सुहावना था विश्वा मित्रजी ने कहा हे सुजान रगवीर मेरा मन कहता है कि यहीं रहा जाए भले नात कई क्रपा निकेता उतरे तहमुनि ब्रंद समेता विश्वा मित्र महामुनियाए समाचार मिथिलापती पाए क्रपा के धाम श्री राम चंडरी जी बहुत अच्छा स्वामिन कहकर वही मुनियों के समों के साथ ठहर गए मिथिला पती जनक जी ने जब यह समाचार पाया कि महामुनि विश्वामित्र आएं है प्रभुकर पंकच कपी के सीसा सुमिर सुदसा मगन गोरी सा संग सचिव सुच भूरी भट भूसुर बर्गुर ज्याती चले मिलन मुनिनाय कही मुदित राउ एही भाती तब उन्होंने पवित्र हिदय के इमांदार स्वामि भक्त मंत्री बहुत से योध्धा श्रेष्ट ब्रामन गुरु शतानन जी और अपनी जाती के श्रेष्ट लोगों को साथ लिया और इस प्रकार प्रसनता के साथ राजा मुनियों के स्वामी विश्वा मित्र जी से मिलने चले कीन प्रणाम उचरन धरिमा था दीन असीस मुदित मुनिना था बेप्रब्रंद सब साधर बंदे जान भागे बढ़ राउ अनंदे राजा ने मुनिके चर्णों पर मस्तक मुनियों के स्वामी विश्वा मित्र जी ने प्रसन्न होकर आशिरवात दिया फिर सारी ब्रामन मंडिली को आदर सहित प्रणाम किया और अपना बड़ा भागे जानकर राजा आनंदित हुए कुशल प्रसन करी बारही बारा विश्वा मित्र नपही बैठारा तेही अवसर आए दो भाई गए रहे देखन फुलवाई बार बार कुशल प्रशन करके विश्वा मित्र जी ने राजा को पैठाया उसी समय दोनों भाई आप पहुँचे जो फुलवारी देखने कए थे स्याम गौर म्रद उबयस किसोरा लोचन सुखद विश्व चित चोरा उठे सकल जब रगुपती आए विश्वा मित्र निकट बैठाय सुकुमार किशोर अवस्था वाले श्याम और गौर वर्ण के दोनों कुमार नेत्रों को सुख देने वाले और सारे विश्व के चित को च अपने पास पैठा लिया भय सब सुखी देखी दो भ्राता बारी बिलोचन पुलकित गाता मूरती मधुर मनोहर देखी भयव बिदेव बिसेसी तोनों भाईयों को देकर सभी सुखी हुए सबके नेत्रों में जल भराया आनंद और प्रेम के आशु उमड पड़े और शरी रोमान चित होटे राम जी की मधुर मनोहर मूरती को देकर विदेह जनक विशेश रूप से विदेह दे की सुधवुद से रहित हो गए प्रभुकर पंकच कपी के सीसा सुमेर सुदसा मगन गोरी सा प्रेम मगन मनुजान इनप कर विबेक उधर धीर बोले मुनिपद नाई सिर गदगद गिरा गभीर मन को प्रेम में मगन जान राजा जनक ने विवेक का आश्रे लेकर धीरजधारण किया और मुनिके चर्णों में सिर नवाकर गदगद प्रेम भरी गंभीर वानी से कहा हा कहू नात सुंदर दो बालक मुनिकुल तिलक कि नपकुल पालक ब्रम जो निगम नेत कही गावा उभै बेस धर की सोई आवा हे नात कहिए ये दोनों सुंदर बालक मुनिकुल के आभुशन हैं या किसी राजवंश के पालक अथवा जिसका वेदों ने नेत कहकर गान किया ह कहीं वा ब्रह्म तो युगल रूप धरकर नहीं आया है सहज बिराग रूप मनुमोरा ठकित होत जिमिचंद चकुरा ताते प्रभु पूछाँ सतिभाव कहू नात जनिकरह दुराव मेरा मन जो स्वभाव से ही वैरागी रूप बना हुआ है इन्हें देखकर इस तरह मुग् प्रभु पूछाँ सतिभाव कहू निर्पनी का बचन तुमार नहोई अली का इनको देखते ही अत्यंत प्रेम के वशोकर मेरे मन ने जबर्दस्ती ब्रह्म सुक को त्याग दिया है मुनि ने हसकर कहा है राजन आपने ठीक यथार्थी कहा आपका बचन मिथ्या नहीं हो सक ये प्रेसबही जहां लगी प्रानी मन मुसकां ही राम सुनिबानी रगकुल मनी दशरत के जाए मम हितलाग नरेस पठाए जगत में जहां तक जितने भी प्रानी हैं ये सभी को प्री हैं मुनि की रहस भरी वानी सुनकर श्री राम जी मन ही मन मुसकुराते हैं हसकर मानो संक करते हैं कि रहस खोलिये नहीं तब मुनिने का ये रग कुलमणी महराज दश्रत के पुत्र हैं मेरे हित के लिए राजा ने इन्हें मेरे साथ भेजा है प्रभुकर पंकच का पिके सीसा सुमिर सुदसा मगन गौरी सा रामुलखंदो बंदुबर रूपसील बलधाम मख राख ये राम और लक्षमण दोनों श्रेष्ट भाई रूप शील और बलके धाम है सारा जगत इस बात का साक्षी है कि इन्होंने युद में असुरों को जीत कर मेरे यगे की रक्षा की है मुनितव चरन दे की कहरा हू कही न सकाउन ने जिपुन्य प्रभाव सुन्दर स्याम ग पुन्य प्रभाव कह नहीं सकता ये सुन्दर स्याम और गौर्वन के दोनों भाई आनंद को भी आनंद देने वाले हैं इनके प्रीति परस्पर पावनि कही न जाई मन भाव सुहावनि सुनहुनात कह मुदित विदेहु ब्रम जीव इव सहज सनेहु इनकी आपस की प्रीत बड़ी स्पावित्रों और सुहावनि है वह मन को बहुत भाती है पर वानी से कही नहीं जा सकती विदे जनक जी आनंदित होकर कहते हैं हे नात सुनिये ब्रम और जीव की तरह इनमे स्वाभाविक प्रेम है पुनि पुनि प्रभु चितव नरनाहु पुलक गात उर अधिक उचाहू मुनि ही प्रसंसी नाई पदसीसू चलेव लवाई नगर अवनीसू राजा बार बार प्रभु को देखते हैं द्रश्टी वहां से हटना ही नहीं चाती प्रेम से शरीर पुलकित हो रहा है और हदय में बड़ा उत्सा है फिर मुनि की प्रशंचा करके और उनके च सुन्दर सदन सुखद सब काला तहां बाजुले दीन भुवाला करि पूजा सब विदिसे वकाई गया उरा उग्रह विदा कराई एक सुन्दर महल जो सब समय सभी तृतुओं में सुख दायक था वहां राजा ने उन्हें ले जाकर ठहराया तदंतर सब प्रकार से पूजा करी भोजन उबिसराम उबैठे प्रभु भाता सहित दिवसु रहा भरी जाम रगुकुल के शिरोमनी प्रभु श्री राम चंदर जी विशियों के साथ भोजन और विश्राम करके भाई लक्षमर समेद बैठे उस समय पहर भर दिन रह गया था लकन हदय लालसा विसेसी जा प्रभु भे बहुर मुनी सकुचाही प्रगट न कही मनही मुसकाही रक्षमर जी के हदय में विशेश लालसा है कि जाकर जनकपुर देखावे परंतु प्रभु श्री राम चंदर जी का डर है और फिर मुनी से भी सकुचाते हैं इसी लिए प्रगट में कुछ नहीं कहते म नहीं मन मुसकुरा रहें राम अनुजमन की कती जानी भगत बचलता ही हुलसानी परंबिनीत सकुच मुसकाई बोले गुर अनुसासन पाई अंतर्यामी श्री राम चंद जी ने छोटे भाई के मन की दशा जान ली तब उनके हदय में भक्त वस्तलता उमड़ाई वे दर प्रगट न कहें जो राउर आयसु मैं पावों नगर दिखाई तुरत लेयाओं हे नात लक्षमन नगर देखना चाहते हैं किन्तु प्रभु आपके डर और संकोश के कारण सपष्ट नहीं कहते यदि आपकी आग्या पाओं तो मैं इनको नगर दिखला कर तुरंत ही व पस ले आओं सुनि मुनी सुकह बचन सप्रीती कसन राम तुम राखव नीती धरम से तु पालक तुम ताता प्रेम विबस से वक सुखदाता यह सुनकर मुनीश्वर विश्वा मत्रे जी ने प्रेम सहित वचन खए हे राम तुम नीत की रक्षा कैसे ना करोगे हे ता तुम धर्म के मर्यादा का पालन करने वाले और प्रेम के वशीवूत होकर सेवकों को सुख देने वाले हो प्रभुकर पंकच कपी के सीसा सुमिर सुदसा मगन गौरी सा जाई देखि आवहु नगरू सुख निधान दो भाई करहु सुफल सब के नयन सुन्दर बदन देखाई सुन्दर मुख दिखला कर सब नगर निवासियों के नेत्रों को सफल करो मुनिपद कमल बंदी दो भाता चले लोक लोचन सुख दाता बालक ब्रंद देखि अति सोभा लगे संग लोचन मनु लोभा सब लोकों के नेत्रों को सुख देने वाले दोनों भाई मुनिके चरण कमलों की वंदना करके चले बालकों के जुंड इनके सौंदर की अत्यंत शोबा देकर साथ लग गए उनके नेत्र और मन इनकी माधुरी पर लुभा गए पीत बसन परिकर कटि भाता चार उचाप सर सोहत हाता तन अनुहरत सुचंदन खोरी स्यामल गौर मनोहर जोरी दोनों भ हातों में सुंदर धनुश्बान सुशोबित हैं शयाम और गौरवर्ण के शरीरों के अनकुल अर्थात जिस पर जिस रंग का चंदन अधिक फबे उस पर उसी रंग के सुंदर चंदन की खोर लगी है सावले और गोरे रंग की मनोहर जोडी है केहरिकंधर बाहु विसाला उर अतिरुचिर नागमनिमाला सुभग सोन सरसीरु लोचन बदन मयंक ताप त्रेमोचन सिंग के समान पुष्ट गरदन गले का पिछला भाग है विशाल भुजाए हैं चोडी छाती पर अत्यंत सुंदर गज मुकता की माला है सुंदर लाल कमल के समान नेत हैं तीनो तापों से छुडाने वाला चंद्रमा के समान मुक है काननी कनक फूल छबी देही चितवत चितही चोर जनुलेही चितवनी चार उभ्रकट बरबा की तिलक रेख सोभा जनुचा की कानों में सोने के कन फूल अत्यंत शोभा दे रहे हैं और देखते ही देखने वालों के चित को मानो चुरा लेते हैं उनकी चितवन द्रश्टी बड़ी मनोहर है और भमे तिर्ची एवं सुन्दर हैं माते पर तिलकी रेखाएं ऐसी सुन्दर हैं मानो मूर्ती मती शोभा पर मुहर लगा दी गई है प्रभुकर पंकच कपी के सीसा सुमिर भग सिर मेचक कुंचित केस नक सिख सुन्दर बंध दो सोभा सकल सुदेश सिर पर सुन्दर चौकोनी टोपियां दिये हैं काले और घुंगराले बाल हैं दोनों भाई नक से लेकर शिखा तक एड़ी से चोटी तक सुन्दर हैं और सारी शोभा जहां जैसी चाहिए वैसी ह तेखन नगर भूपसुत आये समाचार पुरवासिन पाये धाय धाम काम सब त्यागी मनहु रंक निदि लूटन लागी जब पुरवासियों ने यह समाचार पाया कि दोनों राजकमार नगर देखने के लिए आये हैं तब सब घरबार और सब काम का छोड़कर ऐसे दोड़ भवन ज़रोखन लागी निरकही राम रूप अनुरागी सुभाव सही सुन्दर दोनों भाईयों को देखकर वे लोग नेत्रों का फल पाकर सुखी हो रहे हैं युवती स्त्रियां घर के ज़रोखों से लगी हुई प्रेम सहित श्री राम चंदर जी के रूप को देख रही हैं कहाई परस पर बचन सप्रिजती सक इन कोट काम चबी जीती सुर नर असुर नाग मुनिमाही सोभा असिकहूं सुन अतिनाही वे आपस में बड़े प्रेम से बाते कर रही हैं हे सकी इनोंने करोडों काम देवों की चबी को जीत लिया है देवता मनुष असुर नाग और मुनियों में ऐसी सोभा तो कहीं सुनने में भी नहीं आती। की उपमा दी जाए प्रभुकर पंकच कपी के सीसा सुमिर सुदसा मगन गौर इसा बै किसोर सुसुमा सदन स्याम गौर सुख धाम अंग अंग पर वारी अहीं कोटी कोटी सत काम इनकी किशो रवस्ता है ये सुन्दर्ता के घर सावले और गोरे रंके तथा सुख के धाम है इनके अंग अंग पर करूनों अर्बों काम देवों को निछावर कर देना चाहिए कहो सखी असको तनुधारी जो नमोह यह रूप नीहारी को सप्रेम बोली मुरदबानी जो मैं सुना सु सुना हूं सयानी हे सखी भला कहो तो ऐसा कौन शरीर धारी होगा जो इस रूप को देखकर मोहित ना हो जाए अर्थात यह रूप जड़ चेतन सब को मोहित करने वाला है तब कोई दूसरी सकी प्रेम सहित कोमलवानी से बोली हे सयानी मैंने जो सुना है उसे सुनो एदो दसरत के ढोटा बाल मरालन के कल जोटा मुनिकौसिक मख के रखवारे जिन रन अजिर न साचर मारे ये दोनो राज कुमार महराज दसरत जी के पुत्र हैं बाल राज हंसो का सा सुन्दर जोड़ा है ये मुनि विश्वा मित्र जी के यग्य की रक्षा करने वाले हैं इनोंने युद के मैदान में राक्षसों को मारा है स्यामगात कल कंज बिलोचन जो मारीच भुज मद मोचन कौसल्या सुत सो सुख खानी नाम राम धन सायक पानी जिनका शाम शरीर है और सुन्दर कमल जैसे नेत्र हैं जो मारीच और सुबाहू के मद को चूर करने वाले और सुख की खान है और जो हातों में धनुश्मार लिये हुए हैं वे कौसल्या जी के पुत् गौर किसोर बेसुबर काचें कर सर चाप राम के पाचें लच्मन नाम राम लगुबराता सुन सक्षितास सुमित्रा माता जिनका रंगोरा और किशोर रवस्था है और जो सुन्दर वेश बनाए और हात में धनुश्मार लिये श्रीराम जी के पीछे पीछे चल रहे हैं व सुमिर सुदसा मगन गौरी सा बेप्रकाजुकरी बंद दो मग मुनी बधु उधारी आये देखन चापमक सुनी हरसी सबनारी दोनों भाई ब्रामण विश्वामित्र का काम करके और रास्ते में मुनी गौतम की स्ट्री एहल्या का उधार करके यहां धनुशियक के देखने आ जो सकी इनहीं देखनर ना हूँ पन परिहरी हटी करई विबा हूँ श्री रामचन जी की छवी देकर कोई एक दूसरी सकी कहने लगी यहां वर जानकी के योग है है सकी यदि कहीं राजा इने देखने तो प्रतिग्या छोड़कर हट पूर्वक इनी से विवा कर देंगे को कह ए भूपती पहिचाने मुनी समेत सादर सनमाने सकी परंत पन राउन नत जई बेदी बस हट अभिवेक कही भज़े किसी ने कहा राजा ने ने पहचान लिया है और मुनी के सहीत इनका आदर पूर्वक समान किया है परंतो है सकी राजा अपना प्रण नहीं छोड़ता कोई कहती है यदि बिदाता भले है और सुना जाता है कि वे सबको उचित फल देते हैं तो जानकी जी को यही वर मिलेगा है सकी इसमें संदे नहीं है जो बिदी बस अस बने संजोको तो क्रत क्रत होई सब लोगो सकी हमरे आरती अतिताते कभुक ए आवही एहनाते जो दैवयोग से ऐसा सहियोग बन जाए तो हम सब लोग क्रथार्थ हो जाएं हे सकी मेरे तो इसी से इतनी अधिक आतुरता हो रही है कि इसी नाते कभी ये यहां आवेंगे प्रभुकर पंकच कपिके सीसा सुमिर सुदसा मगन गौरी सा नाही ता हम कहू सुनो सकी इनकर दर्शनु दूरी यह संघटु तब होई जब पुन्य पुराकरत भूरी नहीं तो विवार ना हुआतो है सकी सुनो हमको इनके दर्शन दूरलब हैं यह सैयोग तभी हो सकता है जब हमारे पूर्व जन्मों के बहुत पुन्ने हो बोली अपर कहू सकी नी का एही बीहा अतिहित सबही का को कह संकर चाप कठोरा ए स्यामल म्रदुगात की सोरा दूसरी ने का हे सकी तुमने बहुत अच्छा का इस विवा से सभी का परमहित है किसी ने का शंकर जी का धनुश कठोर है और ये सामले राजकुमार कोमल शरीर के बालक है सब असमन्जस है स्यानी यह संकर दूसरी सकी कोमल वाणी से कहने लगी है सकी इनके समंद में कोई कोई ऐसा कहते हैं कि देखने में तो चोटे हैं पर इनका प्रभाव बहुत बड़ा है पर अस जास पद पंकच धूरी तरी अहिल्या क्रत अग भूरी सो की रहई बिन सिवधन तोरे यह प्रतीत पर हरई न भोरे जिनके चरण कमलों की धूलिका स्पर्श पाकर अहिल्या तर गई जिसने बड़ा भारी पाप किया था वे क्या शिवजी का धनुच बिना तोड़े रहेंगे इस विश्वास को भूल कर भी नहीं छोड़ना चाहिए जे बिरंच रच सिय सवारी तेस्यामल बरू रचेव विचारी तास बचन सुन सब हरसानी ऐसे ही हो कहें मरदुबानी जिस ब्रह्मा ने शीता को सवार कर बड़ी चतुराई से रचा है उसी ने विचार कर सावला वर भ रच रखा है उसके ये वचन सुनकर साब हर्शेत होई और कोमलवानी से कहने लगी ऐसा ही हो प्रभुकर पंकच का पिके सी सा सुमिर सुदा सा मगन गौरी सा ये हर सही बर सही सुमन सुमकी सुलोचन इबरंद जाई जहां जहां बंदुदो उतहता परमानन्द सुंदर मु और सुन्दर नेत्रों वाले स्ट्रिया समू की समू हृदय में हर्शित होकर फूल बरसा रही है जहां जहां दोनों भाई जाते हैं वहां वहां परमानन्द च्छा जाता है पुरपूरब दिसिगेदो भाई जहां धनमुकहित भूमी बनाई अतिबिस्तार चारुकच धार बिमल बेदिका रुचिर सवारी दोनों भाई नगर के पूरप की और गए जहां धनुश्यक के लिए रंग भूमी बनाई गई थी बहुत लंबा चोड़ा सुन्दर ढाला हुआ पका आंगन था जिस पर सुन्दर और निर्मल फेदी सजाई गई थी चारो और सोने के बड़े-बड़े मंच बने थे जिन पर राजा लोग बैठेंगे उनके पीछे समीपी चारो और दूसरे मचानों का मंडला कार घेरा शुशोबित था पचुक उंची सब भांती सुआई बैठें नगर लोग जहाँ जाए दिनके निकट विसाल सुआए दवल दाम भू बरन बनाए वह कुछ उंचा था और सप्रकार से सुंदर था जहां जाकर नगर के लोग बैठेंगे उनी के पास विशाल एवं सुंदर सफेद मकान अनेक र की रचना जहां अपने अपने कुल के अनुसार सब इस्थियां यथा योग जिसको जहां बैठना उचित है बैठकर देखेंगी नगर के बालक कोमल वचन कह कह कर आदर पूरवक प्रभु श्री राम चंद्री जी को यग शाला की रचना दिखला रहे हैं प्रभु कर प्रेम के वशोकर श्री राम जी के मनोहर अंगों को चूकर शरीर से पुलकित हो रहे हैं और दोनों भाईयों को देख देखकर उनके हिद्य में अत्यंत हर्ष हो रहा है सिस सब राम प्रेम बस जाने प्रीत समेत निकेत बखाने ने जिने रुची सब ले ही बुलाई सहित सने जाहीं दो भाई श्री राम चंद्री ने सब बालकों को प्रेम के बस जानकर यग भूमिके स्थानों की प्रेम पूर्वक प्रशनचा की इससे बालकों का उत्सा आनंद और प्रेम और भी बढ़ गया जिससे वे सब अपनी अपनी रुची के अनुसार उन्हें बुला लेते हैं और प्रते एक के बुलाने पर दोनों भाई प्रेम सहीत उनके पास चले जाते हैं राम देखावई अनुजही रचना कहिम्रद मधुर मनोहर बचना लव निमेश महु भुवन निकाया रचई जासु अनुसासन माया कोमल मधुर अन्मनोहर वचन कहकर श्री राम जी अपने छोटे भाई लक्षमण को यग्य भूमी की रचना दिखलाते हैं जिनकी आग्या प धनुश मक्षाला कौतुक दे की चले गुरुपाही जान इबिलंब उत्रास मनमाई वही दीनों पर दया करने वाले श्री राम जी भक्ति के कारण धनुश यग्य शाला को चकित होकर आश्र के साथ देख रहे हैं इस प्रकार सब कौतुक विचित्र रचना देखकर वे जास उत्रास डर कहुं डर होई भजन प्रभाव देखावत सोई कही बाते मरेद मधुर सुहाई कि ये विदा बालक बरियाई जिनके भैसे डर को भी डर लगता है वही प्रभु भजन का प्रभाव जिसके कारण ऐसे महान प्रभु भी भैका नाटे करते हैं दिखला रहे ह उन्होंने कोमल मदूर और सुन्दर बातें कहकर बालकों को जबर्दस्ती विदा किया प्रभु कर पंकज कभी के सीसा सुमिर सुदसा मगन गौरी सा सभय सप्रेम बिनीत अति सकुच सहीत दो भाई गुरुपद पंकज नाई सिर बैठे आयस उपाई फिर भय प्रेम विनय और बड़े संकोच के साथ दोनों भाई गुरु के चरण कमलों में सिरनवा कर आग्या पाकर बैठे निस प्रवेश मुनी आयस दीना सभही संध्या बंदन कीना कत कता इतिहास पुरानी रुचिर रजनी जुग जाम सिरानी रात्री का प्रवेश होते ही संध्या के समय मुनी ने आग्या दी तब सबने संध्या बंदन किया फिर प्राचीन कता इतिहास कहते कहते सुन्दर रा इनितब जाई लगे चरण चापन दो भाई जिनके चरण सरोरुह लागी करत बिबिद जप जोग बिरागी तब श्रेष्ट मुनिने जाकर शेयन क्या दोनों भाई उनके चरण दबाने लगे जिनके चरण कमलों के दर्शन अवम स्पर्श के लिए वेरा गिवान मातिभात के जप और योग करते हैं तेई दो बंधु प्रेम जन जीते गुरुपद कमल पलोटत प्रीते बार बार मुनि अग्यादी नी रगुबर जाई सयन तब की नी वेही दोनों भाई मानों प्रेम से जीते हुए प्रेम पुर्वक गुरुज़ी के चरण कमलों को सोवहुताता पौड़े धर उर पदजल जाता श्री राम जी के चरणों को हदे से लगा कर भै और प्रेम सहित परम सुकानुभव करते हुए लक्षमर जी उनको दबा रहे हैं प्रभु श्री राम चंद्र जी ने बार बार कहा हेता तब सो जाओ तब वे उन चरण कमलों को हदे में धर कर लेट रहे प्रभु कर पंकच का पिके सी सा सुमिर सो दसा मगन कौरी सा आज की कथा यहीं तक जै सिया राम